अब हम समझते हैं कि भारत इसमें कहां पर है, भारत किसका साथ देता है अगर यह विवाद बढ़ता है या इन देशों के बीच जंग होती है। तो साथियों इसमें तीन, तीन राष्ट्र जो है वो प्रमुख है। एक इसमें आता है रसिया, दूसरा है यूरोपियन यूनियन यानी यूरोप के कुछ देश जो यूक्रेन का समर्थन कर रहे हैं, और तीसरा है USA. हम यूक्रेन की बात नहीं कर रहे हैं, इसमें तीन जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले राष्ट्र हैं उसमें रसिया, यूरोपियन यूनियन और USA. इन तीनों के साथ भारत के जो रिश्ते हैं वो काफी बेहतर है। सबसे पहले रसिया। रसिया हमारा सबसे बड़ा डिफेंस पार्टनर है। साथियों भारत का सबसे बड़ा जो डिफेंस पार्टनर है वो कौन है? रसिया। हम जो भी रक्षा उपकरण खरीदते हैं उनका लगभग, उनका लगभग पैंसठ प्रतिशत से ज्यादा जो व्यापार होता है हमारा वो रसिया के साथ ही होता है साथियों। तो रसिया से हमारा डिफेंस पार्टनर जो है वो बड़ा डिफेंस पार्टनर है रसिया। यूरोपियन यूनियन के साथ भारत के कूटनीतिक और राजनीतिक संबंध जो है वो साथियों काफी बेहतर है। और तीसरा USA की अगर बात करें तो USA भारत का सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है यानी व्यापारिक पार्टनर है। यानी भारत सबसे ज्यादा निर्यात जो करता है साथियों वो किस देश को करता है? अमेरिका को करता है। हम सबसे ज्यादा निर्यात अमेरिका को करते हैं, यानी हमारे लिए तीनों ही देश जो है वो काफी महत्वपूर्ण बन जाते हैं। रसिया हमारा सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है, यूरोपियन यूनियन के साथ भारत के कूटनीतिक और राजनीतिक संबंध काफी बेहतर है। और USA की अगर बात करें साथियों तो USA हमारा सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है। आज अगर हम रसिया का समर्थन कर देते हैं तो अमेरिका इससे नाराज होगा और अमेरिका हम पर जो है वो बैन कर सकता है, हमारे निर्यात को बैन कर सकता है। तो भारत को इसका बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ सकता है, क्योंकि हमारा निर्यात वैसे ही ऋणात्मक स्तर में रहता है और अगर इतना बड़ा निर्यात अगर भारत का प्रभावित होता है, रूस, चाइना, अमेरिका से हमारा व्यापार प्रभावित होता है, तो उसका नुकसान भारतीय अर्थव्यवस्था को उठाना पड़ेगा। क्योंकि ये जो पूरा का पूरा विवाद चल रहा है साथियों, इससे पूरी दुनिया की लगभग पैंसठ प्रतिशत से ज्यादा जीडीपी प्रभावित हो रही है। और उसी का नतीजा आप देख रहे हैं कि भारतीय शेयर बाजार में बड़ी गिरावट पिछले छह सात दिनों से चल रही है। क्रिप्टो करेंसी में बड़ी गिरावट जो है वो पिछले छह सात दिनों से चल रही है, क्योंकि पूरी दुनिया की जो इकोनॉमी है वो इन देशों पर डिपेंड करती है। इन देशों का पूरी वैश्विक अर्थव्यवस्था में जो योगदान है वो काफी ज्यादा है। उसी का नतीजा है कि भारत जो है वो इस मामले में पूरे तरीके से एक शांत जो है वो है, यानी भारत ने किसी का भी समर्थन अभी तक नहीं किया है। आपने किसी भी भारतीय राजनेता का या भारत सरकार की तरफ से आधिकारिक रूप से रसिया और यूक्रेन मामले में कोई भी बयान नहीं सुना होगा साथियों। भारत 2014 में जब यूक्रेन के क्रीमिया को रसिया ने जो है वो कब्जा किया था, उस समय भी भारत जो है वो शांत रहा था और भारत ने ना ही तो उसे सही ठहराया था और ना ही उसे गलत बताया था। हालांकि भारत की उस चुप्पी को रसिया ने अपने पक्ष में माना था। रसिया ने पूरी दुनिया को यह जताने की कोशिश की थी कि भारत जो है वो उसका समर्थन कर रहा है क्रीमिया मामले में। और अब जो भारत की चुप्पी है, रूस को, रूस उसे भी रसिया के समर्थन में ही जो है वो साथियों देख रहा है, क्योंकि भारत की भी इसमें कई सारी चिंताएं हैं। जो भारत की चिंताएं हैं वो मैंने आपके सामने रखी है कि, कि तीनों देशों के साथ हमारे किसी ना किसी क्षेत्र में बेहतर रिश्ते हैं। उस स्थिति में भारत तीनों देशों के साथ कभी नहीं चाहेगा कि इन देशों के साथ हमारा आपसी विवाद बढ़े और इन देशों के साथ रिश्ते जो है वो खराब हो। साथियों, आज के समय में पूरी दुनिया में सबसे इंपॉर्टेंट चीज है आर्थिक हित। आर्थिक हित सर्वोपरि है पूरी दुनिया में, और उसी का नतीजा है कि आज के समय में दो देशों के बीच रिश्ते इस बात पर निर्भर करते हैं कि उस देश से आपको कितना आर्थिक लाभ हो सकता है। उसी का नतीजा है कि आज कोई भी इस्लामिक कंट्री पाकिस्तान को समर्थन नहीं करता है, क्योंकि क्या ले लेंगे पाकिस्तान से, भूखा नंगा देश है, उसको क्या ले लेंगे। तो कोई भी देश पाकिस्तान का समर्थन नहीं करता है। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान से मिलने वाला कुछ नहीं है उनको। तो आर्थिक हित सर्वोपरि है। इसी का नतीजा है कि यूएई, यूनाइटेड अरब अमीरात, वो देश है साथियों जिसने इजराइल में अपनी एम्बेसी जो है वो स्टार्ट की थी, और इजराइल जिसको पूरे इस्लामिक कंट्री जो है वो अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानते हैं। तो रिश्ते पूरी दुनिया में ग्लोबल लेवल पर जो रिलेशन दो देशों के बीच में होते हैं वो आज के समय में आर्थिक हितों पर ही टिके हैं। अगर आर्थिक हितों का टकराव होगा तो निश्चित रूप से दो देशों के रिश्तों पर इसका असर पड़ेगा। तो भारत के आर्थिक हित भी टकरा रहे हैं, व्यापारिक हित भी जो है वो साथियों टकरा रहे हैं, यहां डिफेंस हित भी भारत के टकरा रहे हैं, और भारत के राजनीतिक कूटनीतिक हितों को का भी टकराव जो है वो इसमें देखने को मिल रहा है। इसीलिए भारत जो है वो इस मामले में अब तक चुप्पी साधे हुए हैं और भारत ने अपना कोई भी पक्ष नहीं रखा है। तो।